हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में। जैसा कि आप लोगों ने वीडियो का टाइटल पढ़ लिया होगा, सहकारिता विभाग ने जारी किया नया भर्ती नियम। जी हाँ दोस्तों, इस नियम को जानना इसलिए आवश्यकता है क्योंकि जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि सहकारिता विभाग में 3000 पदों पर भर्ती होगी। अब यहाँ पे कौन सी भर्ती होगी, कौन-कौन से पद होंगे, साथ में उसका सिलेबस क्या होगा, उसकी आयु सीमा क्या होगी और पूरी जानकारी हम आपको देंगे। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें। सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को सबसे महत्वपूर्ण आपको ये बताना चाहूँगा कि उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक, सामान्य सहायक, सब ऑर्डिनेट और समिति प्रबंधक, ये जो है पांच पदों पर जो है भर्ती का जो नियम है वो हम देखेंगे बेसिकली, क्योंकि बहुत सारी यहाँ पे चीज़ें हैं। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा ये 15 मार्च 2023 को जो आदेश निकला है सहकारिता संस्था छत्तीसगढ़ से, उसमें बताया गया है कि छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक तथा जिला सहकारी केंद्रीय बैंक में कोर बैंकिंग व्यवस्था लागू होने के पश्चात नाबार्ड द्वारा गठित कमेटी की अनुशंसा तथा बैंकों की वित्तीय स्थिति का आकलन कर बैंकों का वर्तमान स्टाफिंग पैटर्न व सेवा नियम संशोधन का औचित्यपूर्ण प्रस्ताव प्रस्तुत करने हेतु कार्यालयीन आदेश दिनांक 2019 द्वारा गठित कमेटी की गई। कमेटी का प्रतिवेदन 2021 को प्राप्त हुआ। कमेटी से प्राप्त प्रतिवेदन ग्राह्य करते हुए छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक तथा जिला सहकारी बैंकों के स्टाफिंग पैटर्न तथा सेवा नियमों में संशोधन बाबत परीक्षण कर प्रारूप प्रस्तुत करने के लिए 2021 को गठित की गई थी कमेटी। कमेटी ने 2021 को जो है पूरा अपना क्या-क्या है, कैसा कैसा है वो पूरा दिया और उसके बाद जिला सहकारी केंद्रीय बैंक जो अधिकारी है विस्तार पश्चात कतिपय सुझाव सहित प्रस्ताव प्राप्त हुआ, जिससे विचार हेतु पुनः परीक्षण कमेटी को सौंपा गया। और उसके बाद फिर तीन दस मतलब तीन अक्टूबर 2022 में जिला सहकारी केंद्रीय बैंक में आपत्तियों पर जो, जो भी दिक्कत था उसको दूर किया गया और उसके बाद जो भी संशोधन है, जैसे कि आपने बताया यहाँ पे बताया गया है, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे शो भी हो रहा होगा, उसको अनुशंसा करते हुए स्टाफिंग पैटर्न एवं सेवा नियमों में संशोधन बाबत प्रारूप जो है आगे प्रस्तुत किया है। मतलब कमेटी गठित की गई थी, कमेटी गठित करने के बाद वहाँ पे जो भी चीज़ें हुई उसके बाद बहुत सारी चीज़ें आप बोलना चाहिए जो चीज़ें हुई उसके बाद आपको ये जो संशोधन है वो प्राप्त हुआ। अब इस संशोधन में क्या हुआ, कुछ क्या जानकारी निकल के आई, देखिए सबसे महत्वपूर्ण है आप लोगों को जानना कि जो जानकारी आगामी जो भर्ती को लेके है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करिए तो देखिए यहाँ पे आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा सेवा का गठन।
यहाँ पे बताया गया है, ये व्यक्ति जो इन नियमों में प्रारंभ होने के समय मूल रूप से स्थापन्न हैसियत से सेवा के पदों का धारण कर रहे हो, वे व्यक्ति जो इन नियमों के प्रभावशील होने के पूर्व सेवा में भर्ती किए गए हो और वे व्यक्ति जो इन नियमों के उपबंधों के अनुसार सेवा में भर्ती किए जाएँगे। तो ये तीनों लोगों के लिए यहाँ पे क्या होगा, जो आ, मान्य होगा ऐसा प्रकार से। अब देखिएगा यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण जो आप लोगों को जानकारी जो यहाँ पे साझा करना चाहूँगा, सबसे महत्वपूर्ण भर्ती का तरीका। भर्ती के तरीके में देखिएगा, इन नियमों के प्रभावशील होने के पश्चात सेवा में भर्ती के निम्नलिखित तीन तरीके होंगे। मतलब ये जो सहकारिता विभाग है उसमें भर्ती के बेसिकली तीन नियम होंगे। कौन-कौन सा नियम है? पहला नियम है कि प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से भर्ती ली जाएगी। प्रतियोगी परीक्षा मतलब जैसा कि आप सभी जानते हैं VYAPAM के माध्यम से या पीएससी के माध्यम से, वो आगे देखना पड़ेगा कि ये कौन सी संस्था से कराएँगे। फिर है दूसरा, सीमित प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से चयन द्वारा, मतलब खुद डिपार्टमेंटल एग्जाम के द्वारा। तीसरा, सेवा के सदस्यों की पदोन्नति द्वारा, मतलब प्रमोशन के द्वारा। और चौथा है ऐसे व्यक्ति के स्थानांतरण प्रतिनियुक्ति द्वारा, मतलब प्रतिनियुक्ति से भी जो है इसमें नियुक्ति हो सकती है। मतलब चार प्रकार से यहाँ बेसिकली क्या बताया गया है, भर्ती के तरीके बताए गए हैं। अब बात करते हैं कि सीधी भर्ती चयन के रिक्त पदों पर भर्ती की कार्यवाही पंजीयक की लिखित पूर्वानुमति से ही हो जाएगी। उसके बाद याद रखिएगा, ये पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है, बैंक के सीधी भर्ती चयन के सभी पदों पर मत, पदों पर भर्ती हेतु छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल VYAPAM की सेवाएँ ली जाएँगी। मतलब बैंक से संबंधित जितने भी पद होंगे उस पर जो भर्ती है वो सिर्फ और सिर्फ VYAPAM के माध्यम से होगी, पीएससी के माध्यम से नहीं होगी। इस भर्ती नियम में ये बताया गया है। बताया गया है आगे कि नियोजन के संबंध में जो राज्य शासन के निर्देशों का पालन होगा। सीधी भर्ती के पदों पर चयन हेतु अभ्यर्थियों को छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान एवं छत्तीसगढ़ी भाषा के ज्ञान संबंधी लिखित परीक्षा में न्यूनतम 50% अंकों सहित उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। मतलब इसमें एक मिनिमम क्राइटेरिया बता दिया गया है। एक तो इसका सिलेबस एक आपको मोटा-मोटा बता दिया गया है कि भैया आपको छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान साथ में छत्तीसगढ़ी भाषा आपको सिलेबस में रहेगा ही रहेगा। इसके साथ साथ आपको 50% लाना इसमें क्या कर दिया गया है, अनिवार्य कर दिया है। जितने भी ये नंबर का होगा एग्जाम्पल के थ्रू, जैसे कि VYAPAM के आप लोगों ने आरआई दिलाया होगा, पटवारी दिलाया होगा, तो लगभग 150 नंबर के ये पेपर होते हैं। तो उस 150 नंबर में आपको एग्जाम्पल के थ्रू 50% लाना अनिवार्य है, तभी आप इसमें क्या होंगे, क्वालिफाई रहेंगे। इस प्रकार से जैसे हॉस्टल वार्डन में आप लोगों ने देखा था कि कंप्यूटर के 50 प्रश्नों में 25 नंबर लाना अनिवार्य है 50 नंबर में, उसी प्रकार से इसमें भी अनिवार्य कर दिया गया। अब आगे देखिएगा, VYAPAM द्वारा उपलब्ध कराई गई लिखित परीक्षा की मेरिट सूची तथा पद के लिए साक्षात्कार प्रावधानिक होने की दशा में लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार में प्राप्त कुल अंकों की मेरिट सूची के आधार पर नियुक्ति की कार्यवाही की जाएगी। ठीक है, ये आप लोगों को समझ आ गया। इसके बाद सीधी भर्ती चयन के पदों पर भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत उप प्रबंधक अर्थात अधिकारी श्रेणी एवं उससे ऊपर के पदों को छोड़कर किसी भी अन्य पद पर चयन हेतु इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। अधिकारी पद के अलावा अन्य पद पर जो है इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। सीधी भर्ती चयन की प्रक्रिया के अंतर्गत जो इंटरव्यू है उसमें निम्न बातों का ध्यान दिया जाएगा और फिर आगे आपको बताया गया है कि जो इंटरव्यू है वो परीक्षा के कुल अंकों के 10 प्रतिशत होंगे। जितना भी अंक का लिया जाएगा उसका 10 प्रतिशत अंक इंटरव्यू का होगा और चयन समिति के सभी सदस्यों को इंटरव्यू के लिए नियत कुल अंक में से ही अंक देने होंगे। उम्मीदवार को प्राप्त अंक सभी सदस्यों द्वारा दिए जाएँगे। लिखित परीक्षा की मेरिट सूची एक पद के लिए अधिकतम तीन उम्मीदवारों को इंटरव्यू के लिए आमंत्रित किया जाएगा और उम्मीदवारों को कम से कम 21 दिवस पूर्व पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट अनिवार्य रूप से भेजी जाएगी। संस्था द्वारा विभाग से अधिकृत वेबसाइट में भी 21 दिवस पूर्व अपलोड की जाएगी। तो इस प्रकार से ये इसका भर्ती का तरीका हो गया। अब आप लोगों ने तो भर्ती का तरीका जान लिया। अब आप ये जानिएगा कि कौन-कौन से पद यहाँ पे जो नियम के तहत है कि कितने कितने पदों पर कितनी कितनी मात्रा में कितने कितने पद है, ये यहाँ पे बताया गया है। आगे देखिएगा, विज्ञापन का प्रकाशन न्यूनतम एक राष्ट्रीय और दो राज्य स्तरीय बहुप्रसारित समाचार पत्रों के साथ ही छत्तीसगढ़ संवाद द्वारा प्रकाशित रोजगार तथा नियोजन में किए जाने के अलावा बैंक एवं विभाग की वेबसाइट में भी अनिवार्य रूप से अपलोड की जाएगी। ठीक है, जो भी जब भी वैकेंसी निकलेगी उसमें ये सारी बताया गया। अब देखिएगा, आयु सीमा भी जानना बहुत जरूरी हो गया है कि इस भर्ती में आयु सीमा क्या रहेगी। तो देखिएगा, आयु में बताया गया है कि वर्ष जिसमें जिसमें पद हेतु विज्ञापन प्रकाशित होगा, जनवरी के प्रथम दिन की अभ्यर्थी जो आगे आपको बताया गया है वहां पे आयु पूरी कर ली गई हो। ठीक है, और शैक्षणिक योग्यता भी आपको मैं आगे आपको बताऊंगा। उसके बाद देखिएगा, यहाँ पे आगे बताया है कि प्रतिनियुक्ति हेतु क्या नियम है, अनुकंपा नियुक्ति हेतु क्या नियम है और पदोन्नति द्वारा नियुक्ति क्या नियम है। लेकिन जो कि बेरोजगारों के लिए उतना महत्वपूर्ण नहीं है, बेरोजगारों के लिए क्या है, जो VYAPAM और पीएससी के द्वारा भर्ती ली जाएगी वो जानना ज़्यादा जरूरी है। आप लोगों को मैंने जो है सिलेबस पता चल गया है। अब आगे आपको बताते हैं कि सीधी भर्ती के पदों पर नियुक्ति हेतु बंधन पत्र की अनिवार्यता। छत्तीसगढ़ के जिला सहकारी केंद्रीय बैंक कर्मचारी सेवा नियोजन अध्याय तीन के अंतर्गत सीधी भर्ती के पदों पर चयन किए जाने वाले सेवायुक्तों के साथ बैंक द्वारा एक बंधन पत्र मतलब बॉन्ड का निष्पादन अनिवार्य किया जाएगा, जिसमें सेवा की अन्य शर्तों के साथ निम्न शर्तें भी होगी। सीधी भर्ती के पदों पर चयन किए जाने वाले सेवायुक्तों को इस आशय का शपथ पत्र अनिवार्य रूप से देना होगा कि उन्हें विज्ञापन में प्रकाशित समस्त शर्तें तथा वेतनमान संबंधी कंडिका निःशर्त स्वीकार होगी।
सेवा तथा शर्तों को पूर्ण न करने अथवा बैंक के लिए भारतीय रिजर्व बैंक, नाबार्ड तथा निर्धारित वित्तीय मापदंडों की पूर्ति नहीं होने की स्थिति में सीधी भर्ती के पदों पर चयन किए जाने वाले सेवायुक्तों की सेवा से पृथक किया जा सकेगा। इस प्रकार से वहाँ पे ये चीज़ें रहेगी। अनिवार्य सेवानिवृत्ति भी है, उसके साथ साथ अब आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि कौन कौन से पद है। अब देखिएगा, वहाँ पे बताया कि बैंक से संबंधित जितने भी पद होंगे वो कहाँ से भरे जाएंगे, VYAPAM से भरे जाएंगे। तो अब देखिएगा कौन कौन से पद है। अब ये जो पद है ये पूरे के पूरे नहीं भरे जाएंगे, इसमें भी कुछ मात्रा है, क्योंकि मैंने आपको बताया भर्ती का चार तरीका है। एक तो जो है डायरेक्ट VYAPAM के द्वारा, दूसरा पदोन्नति के द्वारा, तीसरा प्रतिनियुक्ति के द्वारा और चौथा प्रमोशन के द्वारा। तो इसमें से जो कुछ पद है प्रमोशन के द्वारा भरे जाएंगे, कुछ पद पदोन्नति से और कुछ पद प्रतिनियुक्ति से, कुछ पद जो है आ, बोल सकते हैं सीमित प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से जो डिपार्टमेंटल परीक्षा होती है उससे भरे जाएंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे रहेगा। अब देखिएगा आगे मैं आपको बताऊंगा, फिलहाल आप ये जानिएगा कि बैंक में कौन-कौन से पद है। मुख्य कार्यपालन अधिकारी, उप मुख्य कार्यपालन अधिकारी, मुख्य प्रबंधक, वरिष्ठ प्रबंधक, प्रबंधक, उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक, सहायक प्रबंधक और सामान्य सहायक और सब ऑर्डिनेट स्टाफ, ये है। अब देखिए अगर इसमें टोटल पद की बात करें तो रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर, इस प्रकार से यहाँ जिला सहकारी बैंक वार पदों की जानकारी है, जिसमें देखिए वेतनमान भी आपको बाजू में बता दिया गया है। देखिए अगर रायपुर में बात करें तो सात सौ छियानवे पद है, दुर्ग में छः सौ सत्तावन पद है, राजनांदगांव में चार सौ नवासी पद है, बिलासपुर में छः सौ तेईस पद है और अंबिकापुर में तीन सौ सत्रह और जगदलपुर में चार सौ संतानवे। अब देखिएगा बैंकों के से संबंध प्राथमिक कृषि साख समितियों बाबत संवर्ग सेवा, जो कि एक नवी संवर्ग जो यहाँ पे जनरेट किया गया जो है समिति प्रबंधक। अब देखिए यहाँ पे मुख्यमंत्री जी ने स्पष्ट तौर पर समिति प्रबंधक के पदों की घोषणा की भी है। अब देखिए इसमें समिति प्रबंधक के कितने पद हैं, बताया गया जिला सहकारी बैंक वार पदों की संख्या, तो रायपुर में समिति प्रबंधक के 550 पद है, दुर्ग में 311, राजनांदगांव में 222, बिलासपुर में 430, अंबिकापुर में एक सौ तिरपन, जगदलपुर में दो सौ अंठावन पद है। वेतनमान आप देखिए 19,500 से पैंसठ हज़ार लेवल फोर का है, ठीक है। अब बात करते हैं देखिए यहाँ पे वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग दो, वर्ग तीन, वर्ग चार, वर्ग पाँच, इस प्रकार से वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। इसके साथ साथ आप देखिएगा आगे मैं आपको जो इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, स्टाफिक पैटर्न, सीधी भर्ती, पदोन्नति और प्रतिनियुक्ति पदोन्नति की संख्या। मतलब अब आपको यहाँ पे पता चलेगा कि कौन से पद जो है प्रतिनियुक्ति के माध्यम से भरे जाएंगे, कौन से मत डिपार्टमेंटल परीक्षा, कौन से मत प्रमोशन और कौन से पद सीधी भर्ती से भरे जाएंगे। तो देखिए जो मुख्य कार्यपालन अधिकारी का पद है वो प्रतिनियुक्ति से भरा जाएगा, उप मुख्य कार्यपालन अधिकारी का पद भी प्रतिनियुक्ति से भरा जाएगा। इसके बाद देखिएगा मुख्य प्रबंधक का प्रमोशन से, वरिष्ठ प्रबंधक, प्रबंधक के जो पद है वो प्रमोशन से भरे जाएंगे, ठीक है। अब देखिएगा इंपॉर्टेंट है उप प्रबंधक। उप प्रबंधक के लिए यहाँ पे रायपुर में है देखिए 69, दुर्ग में 60 पद, राजनांदगांव में 44, बिलासपुर में पैंसठ और अंबिकापुर में 28 और जगदलपुर में 48 पद है। अब देखिए अगर ये जो पद है इसमें अगर हम बात करें तो 25 परसेंट सीधी भर्ती से भरे जाएंगे और 75 परसेंट प्रमोशन से भरे जाएंगे। अब देखिए तकनीकी पदों पर सीधी भर्ती, मतलब जो इसमें तकनीकी संबंधित रहेंगे उन पर जो है सीधी भर्ती होगी, स्पष्ट तौर पर इसमें बता दिया गया है। फिर है सहायक प्रबंधक। सहायक प्रबंधक की बात करें तो देखिए यहाँ पे बयासी पद रायपुर के हैं, दुर्ग में सिक्सटी सेवन, राजनांदगांव में पचास, बिलासपुर में पैंतालीस, अंबिकापुर में चौबीस और जगदलपुर में बत्तीस जो पद है वो है। ठीक है, ये जो सहायक प्रबंधक के टोटल है तीन सौ पद। अब सहायक प्रबंधक में टोटल अगर रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर में अगर हम बात करें टोटल तीन सौ पद है। इस तीन सौ पद में पचास परसेंट सीधी भर्ती से भरे जाएंगे और पचास परसेंट पद किसमें से भरे जाएंगे, पदोन्नति से, मतलब प्रमोशन से। अब पचास पद जो है सीधी भर्ती से भरे जाएंगे तो उसमें आ, मतलब तीन सौ का आधा मतलब डेढ़ सौ पद इसमें पदोन्नति से आ, जो है भरे जाएंगे और डेढ़ सौ पद जो है इसमें डायरेक्ट सीधी भर्ती से भरे जाएंगे। अब देखिए यहाँ बताया गया कि सीधी भर्ती के पचास परसेंट पदों में से दस परसेंट पद पर सहायक प्रोग्रामर के लिए आरक्षित होगा। मतलब सीधी भर्ती के जो पचास परसेंट पद में से दस परसेंट पद जो है सहायक प्रोग्रामर के लिए आरक्षित होगा। इसमें एकदम स्पष्ट तौर पर बताया गया है ताकि कल चल के कोई दिक्कत ना हो। फिर है सहायक प्रबंधक फील्ड ऑफिसर के देखिए टोटल अगर हम बात करें तो चार सौ इकतालीस पद है रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर से। अब इसमें भी देखिए पचास पचास परसेंट पद पर क्या होगी, सीधी भर्ती होगी, मतलब पचास परसेंट पर डायरेक्ट भर्ती, पचास परसेंट पद पर जो है प्रमोशन के माध्यम से भरे जाएंगे। ठीक है, इसके बाद देखिएगा सामान्य सहायक। सामान्य सहायक के बहुत ज़्यादा पद है, लगभग नौ सौ अट्ठासी पद है, जिसमें कि नब्बे परसेंट पद इसमें से सीधी भर्ती से भरे जाएंगे और दस परसेंट पद जो है इसमें प्रमोशन से भरे जाएंगे। और इसमें देखिएगा सीधी भर्ती के नब्बे परसेंट पदों में से दस परसेंट पद अनुकंपा नियुक्ति से भरे जाएंगे, यहाँ पे स्पष्ट तौर पर कहा है। मतलब अगर हम देखें टोटल तो ये रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर से अगर हम बात करें तो नौ सौ अट्ठासी पद है और अगर नब्बे परसेंट पदों पर सीधी भर्ती होगी तो लगभग आठ सौ पदों पर एक मोटा मोटा मान के चलिएगा कि सीधी भर्ती होगी और आठ सौ में लगभग दस परसेंट भी अगर हम काट दें तो लगभग आठ सौ पदों पर सीधी भर्ती हो सकती है, ऐसा नियम कहता है। इसके बाद सब ऑर्डिनेट स्टाफ की बात करें तो सब ऑर्डिनेट स्टाफ की अगर हम टोटल जो है देखिए दो सौ दस पद रायपुर में एक सौ चौरासी, दुर्ग में, राजनांदगांव में एक सौ पैंतीस है, बिलासपुर में एक सौ चौंसठ है, अंबिकापुर में तिरासी है और जगदलपुर में एक सौ चौंतीस है। इस प्रकार से पच्चीस परसेंट पद अनुकंपा नियुक्ति एवं शेष पचहत्तर परसेंट कार्मिक सेवा एजेंसी के माध्यम से यहाँ पे लिया जाएगा, ये बताया गया है। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पे हम आगे आप, आपको बताते हैं कि यहाँ पे जो समिति प्रबंधक के पद है, समिति प्रबंधक के अगर हम रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, अंबिकापुर, जगदलपुर की बात करें तो टोटल 1924 पद है इस समिति प्रबंधक के। लेकिन यहाँ पे स्पष्ट तौर पर कहा है कि सीधी भर्ती से हम 50 परसेंट पदों पर भर्ती करेंगे। मतलब जो 1924 में लगभग नौ सौ बैसठ या इस 960 के आसपास जो पद है वो आपको सीधी भर्ती से देखेंगे और बाकी पद जो है प्रमोशन से भरे जा सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे एक रिमार्क बताया गया है कि 50 परसेंट पद संबंधित जिला सहकारी केंद्रीय बैंक से संबंध प्राथमिक कृषि साख सहकारी समिति में कार्यरत कर्मचारियों से चयन द्वारा नियत तरीके से भरे जाएंगे, ये स्पष्ट तौर पर कहा गया है। तो ये रही बात आपके कि कौन-कौन से पद यहाँ पे पचास परसेंट पदों पर भर्ती होगी और पचास परसेंट पदों पर प्रमोशन होंगे। तो उसमें हम देखें उप प्रबंधक, सहायक प्रबंधक, सहायक प्रबंधक फील्ड ऑफिसर, सामान्य सहायक, सबऑर्डिनेट स्टाफ और समिति प्रबंधक, ये सब है। इसके अलावा अगर अब अगर हम देखते हैं कि इसमें योग्यता क्या-क्या रहेगी तो देखिएगा प्रोग्रामर के लिए वही है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से प्रथम श्रेणी में M C A, B, B Tech, computer science, information technology और इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन में आपको इस होना है ग्रेजुएशन, ठीक है। फिर सहायक लेखापाल के लिए वही है कि 50 परसेंट अंकों के साथ वाणिज्य स्नातक के साथ आपको पीजीडीसीए होना चाहिए। फिर सहायक प्रबंधक, सहायक प्रबंधक फील्ड ऑफिसर के लिए देखिए कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 50 परसेंट अंकों सहित स्नातक उपाधि के साथ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पीजीडीसीए, मतलब सीधी सीधी बात यह है कि आपको ग्रेजुएशन मांगा है, इसमें भी सहायक प्रबंधक, सहायक प्रबंधक फील्ड ऑफिसर में। फिर सहायक प्रोग्रामर की बात करें तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से 50 परसेंट अंकों सहित computer science, information technology, electronic and communication में भी आपको रहना चाहिए ग्रेजुएशन। फिर सामान्य सहायक के लिए आपको 50 परसेंट के साथ ग्रेजुएशन सहित पीजीडीसी आपको मांगा है। समिति प्रबंधक के लिए भी 50 परसेंट सीधी भर्ती हेतु किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि के साथ कंप्यूटर में पीजीडीसी, लगभग इसमें पीजीडीसी लगभग लगभग सभी में मांगा गया है और सभी में लगभग सभी की आयु जो है न्यूनतम 21 वर्ष है, मैक्सिमम 35 वर्ष है। इसके अलावा जो सामान्य प्रशासन के द्वारा जो S T S C O B C को छूट प्रदान की जाती है वो तो रहेगी ही, लेकिन इसमें 21 वर्ष मिनिमम, 35 वर्ष मैक्सिमम बताया गया है। तो आप लोगों को मैंने योग्यता, सिलेबस और सारी चीज़ें बता दी गई है। इसके बाद इसमें आगे है कि पदोन्नति कितने वर्ष में होगी, तीन वर्ष, आ पाँच वर्ष, आठ छः वर्ष, आठ वर्ष, दस वर्ष, ऐसा करके अलग-अलग उसका है। तो ये आप लोगों को पूरा बताना था। इसमें देखिए एक जो नवीन संवर्ग है जिसमें कि समिति प्रबंधक है, उसमें देखिए बताया गया है कि जिला सहकारी केंद्रीय बैंक के संबंध प्रत्येक प्राथमिक कृषि साख समिति में समिति प्रबंधक नवीन संवर्ग के पद पर निर्मित किए गए समिति प्रबंधक के पद का वर्गीकरण बैंक के लिपिक श्रेणी में रखा गया है। समिति प्रबंधक के पदों पर 50 परसेंट सीधी पद, सीधी भर्ती से वो 50 परसेंट का सोसाइटी में कार्यरत कर्मचारियों से सीमित प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से चयन भर्ती की कार्यवाही की जा सकेगी। प्राथमिक कृषि साख साख सहकारी सोसाइटी में कर्मचारियों से समिति प्रबंधक के पद पर भर्ती हेतु निम्नलिखित मापदंड होंगे।
अभ्यर्थी को ग्रेजुएशन होना है और कंप्यूटर में एक वर्षीय पीजीडीसीए या बोल सकते हैं उत्तीर्ण होना आवश्यक है। प्राथमिक कृषि साख सहकारी समिति में कार्यरत कर्मचारी, समिति प्रबंधक, सहायक समिति प्रबंधक, लेखापाल, लिपिक कंप्यूटर ऑपरेटर, लिपिक सह कंप्यूटर ऑपरेटर, विक्रेता जो उपरोक्त निर्धारित शैक्षणिक योग्यता धारित करते हो परीक्षा में शामिल हेतु पात्र होगा। साथ में देखिए बताया गया है कि सात वर्ष का अनुभव होगा इस प्रकार से, और यहाँ पे ये भी बताया गया है कि इन पदों पर चयन लिखित परीक्षा के निर्मित मेरिट के आधार पर किया जाएगा। भर्ती हेतु किसी भी तरह का इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पे बताया गया है। लगभग 24 पत्तों का ये पीडीएफ है और आपको पीडीएफ जो है कुछ देर बाद आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में प्राप्त हो जाएगा। और साथ में देखिए बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन था कि सर इसमें बोनस वाला जो मामला है वो कहाँ पे फिट बैठता है। तो देखिए आपको समझाना ये चाहूँगा कि एडीओ का जैसी ये भर्ती नियम है वैसी एडीओ का भी आप भर्ती नियम देखिएगा। जिस प्रकार से 2017 में 10 जो 15 नंबर है वो इनको बोनस दिया गया था पीजीडीआरडी वालों को, है ना। उसी प्रकार से देखिएगा 2012 में एडीओ में जो है बोनस नहीं दिया गया था, लेकिन 2017 की भर्ती में एडीओ में बोनस दिया गया था, जबकि राजपत्र में उनके जब भर्ती नियम है उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। उसी प्रकार से जब मांग होगी कि हमको बोनस दिया जाए, जो सहकारिता विभाग में कुछ कोर्स किए होंगे, तो उनको तब जाके मिलेगा। ऐसा डिपार्टमेंट जैसा भर्ती नियम है वैसा साफ साफ सुथरा निकालेगा। लेकिन अगर किसी को बोनस चाहिए तब वो जाके अगर आवेदन करेगा कि भैया हमने ऐसा ऐसा किया है, हमको सहकारिता विभाग में स्पेशल बोनस दिया जाए, तब वो जो है विचार किया जाएगा वहाँ। ये वाला मामला है। तो कहीं ना कहीं अब अभ्यर्थियों को यही है कि जब भी ये भर्ती निकलेगी तो इसमें ये ये जो है नियम रहेगा, ये ये सिलेबस रहेगा। तो आप लोग जो योग्यता मैंने आपको बताया और साथ में जो आयु सीमा है, अगर आप इसके अंदर आते हैं तो वैसे तो इसमें जैसे मैंने आपको कहा है कि सामान्य अध्ययन के ही प्रश्न है, तो आप बाकी एग्जाम की तैयारी करेंगे तो जब भी ये पद निकलेंगे कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट होगा ही होगा। यही सब आपको जानकारी देना था क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन पूछ रहे थे सहकारिता विभाग से संबंधित। फिलहाल वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो यहीं तक, आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। इसे ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पॉजिटिव रहे।